hello doston, khempur repair YouTube channel में आपका बहुत बहुत swagat hai. दोस्तों आज मेरे पास में काफी अच्छा dimmer है और ये जो dimmer है ये डीसी वोल्ट पर वर्क करता है। इससे आप डीसी लाइट जो होती है एलईडी लाइट, उसको आप चला सकते हैं और इसमें चेंजर भी है, dimmer भी है और भी बहुत अच्छे अच्छे इसमें फंक्शन है। और दोस्तों इसमें सबसे बड़ा फायदा जो है वो ये है कि आप इसमें किसी भी तरह की डीसी लाइट को चला सकते हैं, मतलब ये सबसे बड़ा फायदा है। इसके प्राइस की बात करें तो ये मार्केट में बहुत ही सस्ता मिल रहा है। आज मैं फुल डिटेल में इस पर बात करने वाला हूं। देखिए दोस्तों, देख सकते हैं कि काफी ज्यादा छोटा dimmer है। इसमें यहाँ पर कुछ एक यहाँ पर बटन दिए हुए हैं, कुछ फंक्शन है इनके, ये कैसे काम करता है। और यहाँ पर इसकी जो वायर है वो दोनों तरफ एक कलर की है, ठीक है। तो ये आप कैसे पता करेंगे कि इसमें लाइट की वायर कौन सी है और आपकी एलईडी की वायर कौन सी है, तो ये सब कुछ मैं ही आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में। तो देखिए कुछ इस तरह से दोस्तों हमारे पास ये सीधा रखा हुआ है, ठीक है। अब इसके जो ऊपर की वायर है ये एलईडी की वायर है और जो इसके नीचे की इस साइड की वायर है ये हमारी बैटरी की वायर है। यहाँ पर आप देख लीजिए जो यहाँ पर एलईडी लिखा है तो प्लस वाली वायर जो हमारी वो ये है और माइनस वाली ये है, ठीक है। यहाँ पर हमें एलईडी की वायर लगाना है, जो भी हमारे पास एलईडी हो, चाहे हमारे पास 5 वोल्ट की हो, 9 वोल्ट की, 12 वोल्ट की या फिर 24 वोल्ट की, कितने वोल्ट की भी एलईडी हो, उसके लिए आपको एलईडी की वायर यहां लगाना है और जो आपकी बैटरी की वायर है वो आपको यहां ज्वाइन करना है। अब दोस्तों यहां जो बटन है वो कुछ इस तरह से है। ये जो पहला बटन है ये मोड वाला है, ठीक है। जब आप इसमें पावर देंगे तो यहां पर आप इसको प्रेस करेंगे तो इसके मोड जो है वो चेंज होते हैं। इसमें लगभग 7-8 मोड है जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे वर्क करते हैं, dimmer टाइप से भी करते हैं और फ्लैशर की तरह भी करते हैं, तो वो सब मैं आपको दिखाने वाला हूं। इसके बाद यहाँ पर जो बीच वाला है ये इसका स्पीड के लिए है कि आपको लाइट को कितनी स्पीड पर ग्लो करना है, मतलब डिम करना है, मीडियम करना है, हाई करना। इसके भी लगभग 7 या 8 मोड हैं, इसमें भी काफी ज्यादा मोड हैं। और इसके बाद जो सबसे नीचे लास्ट वाला है ये लाइट वाला है, ठीक है। इसको आप प्रेस करेंगे तो आपकी जो एलईडी है वो बिल्कुल सिंपल चलेगी, उसमें कोई मोड वोड चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह से इसके ये फंक्शन है। और यहाँ पर जो है सबसे नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक चीज आप देख सकते हैं 5 वोल्ट और इसके बाद है पॉइंट और यहाँ पर है 24 वोल्ट। तो आप यहाँ पर कम से कम 5 वोल्ट और ज्यादा से ज्यादा 24 वोल्ट इसको दे सकते हैं, ठीक है। अब आप कैसे देंगे, देखिए मान लीजिए कि आपके पास कोई 5 वोल्ट की एलईडी है, ठीक है। आपको 5 वोल्ट की एलईडी चलाना है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, इधर आप 5 वोल्ट की एलईडी लगाएंगे और इधर आप 5 वोल्ट की सप्लाई देंगे। अब इससे हटके मान लीजिए आपके पास कोई 12 वोल्ट की एलईडी है, ठीक है, तो इस तरफ आप 12 वोल्ट की पावर देंगे, इधर 12 वोल्ट की एलईडी लगाएंगे, बिल्कुल सिंपल है। चलिए अब हम सबसे पहले तो इसको चेक करेंगे, उसके बाद इसके प्राइस की बात करेंगे। और दोस्तों मैं यहाँ पर जो हूँ वो आपको एक इस तरह की लाइट दिखा देता हूँ, ठीक है। तो हम इस लाइट को पहले तो आपको जलाकर मैं दिखाने वाला हूँ। ये रेड कलर की है, ठीक है, और ये बिल्कुल सिंपल चलती है और ये 12 वोल्ट की लाइट है। तो यहाँ पर जो है मैं पहले एक मेन लीड ले लेता हूँ जो कि मेरी बैटरी से कनेक्ट है, ये वाली, ठीक है। तो ये बैटरी से कनेक्ट है और यहाँ पर अभी कोई पावर नहीं आ रही है। मैं स्विच को अभी ऑन करता हूँ जिससे कि इसमें पावर आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने स्विच को ऑन कर दिया है और सबसे पहली चीज तो ये कि मैं आपको इसके वोल्ट चेक करा देता हूं कि यहाँ पर जो वोल्ट है हमारे वो कितने आ रहे हैं। वो 13.5 आ रहे हैं क्योंकि दोस्तों हमारा इस समय इन्वर्टर चार्ज कर रहा है जिससे हमारे वोल्ट थोड़े से बढ़ गए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज मैं और आपको दिखा देता हूं कि जब हम इस लाइट को लगाएंगे, ठीक है, आप, आप इसको हाथ से ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि ये डीसी वायर है, ठीक है, एसी वोल्ट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सिंपल एक ही कलर में जल रही है, रेड कलर में, ठीक है। अब हम इसी को फ्लैश कराने वाले हैं। कैसे कराएंगे, देखिए यहाँ पर जो इसकी ये वाली वायर है, ठीक है, लाइट वाली, उसको हमें कहाँ लगाना है, लाइट में लगाना है।
और जो हमारी ये वाली आपको लाइट को ऐसे लगाना है क्योंकि मैं बारह वोल्ट से चला रहा हूँ तो थोड़ी इसकी पावर ज़्यादा होती है, तो ध्यान रखें कि आप ये वायर जो है आपस में टच ना हो, इस चीज़ का आप बिल्कुल ध्यान रखें। और यहाँ पर रेड पर रेड लगाने वाला हूँ और हमारे पास जो ये ब्लैक वाली वायर है इसको भी मैंने यहाँ पर ज्वाइन कर दिया, ठीक है।
ज्वाइन करने के बाद ये एक फ्लैशर की तरह यहाँ पर चल रही है, आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये लग रहा है। चलिए अब हम इसके एक बार से इसको डायरेक्ट लाइट पर यहाँ पर कर देते हैं इस वाले बटन को प्रेस करके, ठीक है। बिल्कुल सिंपल लाइट हो गई है जैसे कि हमारी पहले चल रही थी बिना इस कंट्रोलर के, ठीक है। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इसकी लाइट को अब हम एक बार कंट्रोल करके देखते हैं कि कम होती है या नहीं होती है। तो यहाँ पर मैंने इसको चेंज किया, ये लो, सबसे जो लो कट है उस पर आ गई है। इसके बाद ये थोड़ा सा और तेज हो गई है, हल्की सी हाई हुई है। अभी एक बार प्रेस और करेंगे, थोड़ी और ज्यादा हो गई है। अभी आप देख सकते हैं थोड़ी और ज्यादा हो गई है, हल्की और हुई और हुई, और यहाँ पर ये इसका लास्ट वाला है, ठीक है, लास्ट वाला है। और शायद एक बार और भी हो गया, अभी देखते हैं तो नहीं होगी। टोटल इसमें सेवन स्टेप हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हाई वाला आ गया, ठीक है। अब हम इसको एक बार यहाँ पर देखते हैं कि इसके मोड कैसे चेंज होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने जो मोड है उसको हमने चेंज कर दिया, ये थोड़ा अलग तरह की यहाँ पर ये ब्लिंकिंग कर रही है, आप देख सकते हैं। इसके साथ हम इसको एक बार और चेंज करने की कोशिश करते हैं तो आप देख सकते हैं कि अब इसकी जो लाइट है वो और ज्यादा यहाँ पर ब्लिंकिंग कर रही है, ठीक है। अभी एक बार और चेंज करते हैं तो देखिए कुछ इस तरह की ये हो गई है, यानी कि ये हर बार में जो इसका जो मोड है वो अलग तरह का आ रहा है और ये काफी ज्यादा अलग भी मुझे लग रहा है, ठीक है। तो अब देखिए ये कुछ अलग तरह की हो चुकी है। तो दोस्तों फिर से ये उसी टाइप की हो गई है।
अब दोस्तों देखिए किस कितने सारे यहाँ पर इसमें मोड हैं और इनको हम अब बड़े ही आराम से चेंज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि लाइट कितनी ज़्यादा बेहतर है, बहुत ही शानदार ये चल रही है। और इससे फ़ायदा ये होगा कि अगर आपके पास कोई लाइट है जिसको आपको ब्लिंकिंग कराना है तो उसको आप इस तरह से करा सकते हैं। अब एक चीज मैं आपको और बता दूं, यहाँ पर जो है ये हमारी 12 वोल्ट की लाइट है, आपके पास 5 वोल्ट की होगी आप वो भी चला सकते हैं। लेकिन मेरे पास यहाँ पर ये 84 एलईडी का पैनल है जो कि मैं कई बार आपको दिखा चुका हूं। आप देख सकते हैं पूरा कंप्लीट पैनल है, 84 की 84 एलईडी है। और अब हम एक बार इसको चेक करके देखेंगे क्योंकि ये जो पैनल है ये व्हाइट कलर का है। तो देखते हैं यहाँ पर ये व्हाइट कलर की जो हमारी एलईडी है वो ब्लिंकिंग होती है या नहीं होती है, और अगर होंगी तो वो कैसी लगेंगी ब्लिंकिंग होते हुए। ठीक है, तो यहाँ पर मैं इसको लगा रहा हूं और देखिए ये तो फिलहाल काफी अच्छी लग रही है, लेकिन शायद कैमरे में मुझे लगता है कि ठीक से रिकॉर्ड नहीं हो रही है क्योंकि ये लाइट जो है ना, मैं इसको थोड़ा सा ऐसे कर देता हूं जिससे कि आपको इसका उजाला तो पता चले लेकिन ये दिखे नहीं। ठीक है, क्योंकि दिख रही है तो ये थोड़ा सा साफ नहीं दिख पा रही है। अब हम इसका मोड चेंज करके देखते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका मोड तो चेंज हो रहा है, लेकिन जो है वो अगर मैं ऐसे आपको दिखाऊंगा तो देखिए <laughs> कितनी ज्यादा बढ़िया ये लग रही है, बिल्कुल एकदम मतलब बहुत ही ज्यादा, ये तो आंखों से देखी भी नहीं जा रही है, इतनी हाई ब्लिंकिंग कर रही है। और शायद कैमरे में भी आपको कुछ ऐसी ही ये दिख रही होगी। अभी मैं इसको थोड़ा सा जो है उसको लो करने की कोशिश करता हूं तो देखिए ये लो हो गई है, लो कट पे है, और इसको अब मैं कर देता हूं लाइट वाले मोड पर। ठीक है, तो अब ये ठीक है क्योंकि ये बहुत ज्यादा मतलब बहुत ही ज्यादा अच्छी लग रही है, मतलब ये एक नई चीज है। हालांकि ये मार्केट में काफी टाइम से है, ऐसा नहीं है कि ये अभी आया है, ये पिछले करीबन 7-8 महीने से मार्केट में है। मैं इस पर काफी टाइम से सोच रहा था कि आपको इस पर वीडियो बनाकर आपको इसकी जानकारी दूं, पर मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था और फाइनली मैंने आज ये वीडियो रिकॉर्ड किया है। और ये दोस्तों मतलब काफी छोटे हैं, इसको आप अपनी बाइक वगैरह की लाइट में भी यूज कर सकते हैं। इसको आप अपने घर पर, ई रिक्शा में या फिर आप अपने शॉप वगैरह में decoration के लिए भी यूज कर सकते हैं। काफी ज्यादा अच्छी चीज है ये और मार्केट में आपको ये मात्र पच्चीस रुपए का इस समय मिल रहा है। अब अगर आप इसको ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, लेकिन दोस्तों मैं आपसे यही कहूंगा कि आप इसको ऑनलाइन ना खरीदें, आप इसको डायरेक्ट अपनी मार्केट से खरीदें तो ज्यादा बेहतर है। उसकी वजह दोस्तों ये है कि मार्केट से आप खरीदेंगे तो आपको ये थोड़ा सस्ता मिलेगा, ऑनलाइन खरीदते हैं तो ऑनलाइन में ये आपको महंगा मिलेगा। फिर भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। और दोस्तों ये बताइए आप मुझे कमेंट करके कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, इस तरह का जो कंट्रोलर है वो आपको कैसा लगा, ये आपको अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करना भूल गए हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि मैं आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाके देता रहता हूं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।